आप सभी का स्वागत है। और देखिए, आप सभी के सामने मैंने इस जगह निफ्टी का चार्ट ओपन किया है। कल के दिन कैसी ओपनिंग आपको देखने को मिल सकती है Bank Nifty के अंदर, कहां पे बाइंग या कहां पे सेलिंग करना चाहिए, उसके पीछे का क्या साइकोलॉजी लेवल हो सकता है। तो मार्केट में देखिए आज के दिन मूवमेंट तो काफ़ी अच्छा देखने को मिला और एक जो ट्रेडर होता है उसके लिए आज का मार्केट काफ़ी अच्छा मार्केट था। अब ऐसा क्यों? क्योंकि देखिए एक ट्रेडर को क्या चाहिए कि भाई उतार चढ़ाव चाहिए। ऊपर की साइड अगर मार्केट आता है तो ऊपर की साइड हम इस जगह पीई बाइंग करके चल सकें। अगर नीचे की साइड आता है मार्केट में तो नीचे की साइड हम सीई बाइंग करके चल सकते हैं। अगर फिर मार्केट ऊपर की साइड आता है तो हम फिर से मार्केट में ऊपर की साइड पीई बाइंग करके चल सकते हैं। और फिर मार्केट नीचे की साइड आता है तो कहीं ना कहीं हम इस जगह भी सीई बाइंग करने की कोशिश कर सकें। यानी आज का जो मार्केट था वो पूरा ट्रेडिंग बेस पे था। मार्केट में ना आपको बड़ी तेज़ी देखने को मिली, ना ही बड़ी मंदी देखने को मिली। लेकिन मार्केट में एक लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट देखने को मिला, जो कि आज का देखिए हमने ऊपर की साइड चालीस हज़ार का लेवल देखा था, जो कि अगर आप देखो तो आज के दिन देखिए हमने चालीस हज़ार का लेवल देखा था। और नीचे की साइड जो हमारा सपोर्ट था उनतालीस हज़ार छः सौ से लेके उनतालीस हज़ार पाँच सौ का जो हमारा नीचे की साइड सपोर्ट था वो भी सपोर्ट हमको देखने को मिला। यानी हमको एक जगह सौ पॉइंटों के सपोर्ट भी देखने को मिले, जो कि मार्केट में नीचे की साइड। अब देखिए आगे कैसे काम करना है। चलिए ये तो मूवमेंट हमको सब देखने को मिले, लेकिन सवाल वही निकल के आता है कि आगे कैसे काम कर सकते हैं। तो उसके लिए तो देखिए मैंने आपको अपना फ्री Telegram चैनल भी बता के रखा है कि अगर आपको बेसिक समझ में नहीं आता, अगर आपको चीज़ें समझ में नहीं आती तो आप सीख सकते हो, समझ सकते हो और हमारा फ्री Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। देखिए एक चीज़ तो मैं काफ़ी अच्छे से आपको बता सकता हूँ इस चार्ट को देख के कि, कि अब मार्केट में जो उतार चढ़ाव है वो ज़्यादा देखने को मिलेंगे, क्योंकि मार्केट में हो क्या रहा है कि एक रेंज को मार्केट रिस्पेक्ट कर रहा है। ऊपर की रेंज तो आप सभी को पता है कि ऊपर की रेंज आपको साइकोलॉजी रेंज देखने को मिलती है, और नीचे की भी रेंज अगर आप देखोगे तो नीचे की भी रेंज आपको एक साइकोलॉजी रेंज आपको देखने को मिलेगी। यानी दोनों रेंज जो आपको दिखाई दे रही है वो 500 पॉइंटों के अंदर दिखाई दे रही है, ठीक है। ऊपर की रेंज भी आपको 500 पॉइंटों के अंदर है और नीचे की भी रेंज में है। लेकिन अब मार्केट जिस दिशा में भी जाता है, अगर ये नीचे की साइड भी जाता है तो एक बड़ा मूवमेंट आपको देखने को मिलेगा, अगर ये ऊपर की साइड भी जाता है तो आपको एक बड़ा मूवमेंट है। यानी अब मार्केट आपका एक बड़ा मूवमेंट के लिए तैयार हो रहा है, तो इसलिए के आपको बिल्कुल ध्यान देना चाहिए मार्केट के ऊपर। देखिए हमारी शुरू से कोशिश है कि आपको काफ़ी अच्छे तरीके से हम समझा पाएँ कि मार्केट में कैसे काम करना है। अब देखिए इस जगह अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए मैंने एम ए लगा के रखा है, जो एक इंडिकेटर है, इसका इस्तेमाल किया है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इस इंडिकेटर की मदद से अगर आप देखोगे तो अभी भी इसमें कोई ज़्यादा कमजोरी नहीं दिखाई दे रही है। कमजोरी इसमें कब आएगी? जब मार्केट इस जगह उनतालीस हज़ार के नीचे ट्रेड करना चालू करेगा। यानी अगर अपने लो के नीचे जाता है जब इसमें हमको एक कमजोरी देखने को मिलेगी। लेकिन हमको ये भी पता चलता है इसमें कि ऊपर की साइड जो आपका चालीस हज़ार का लेवल है ये अब आपका एक मजबूत रजिस्टेंस बन चुका है। क्योंकि देखिए आज के दिन देखिए किन बैंकों ने सपोर्ट किया, सबसे इंपॉर्टेंट ये होना चाहिए कि अगर मार्केट आपका चालीस हज़ार टच कर कर आया है तो उन बैंकों में किन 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 बैंकों में देखिए उसकी मदद ली थी। क्योंकि अगर आप देखो तो उनतालीस हज़ार छः सौ के उनतालीस हज़ार छः सौ साठ के समथिंग की इसकी क्लोजिंग आपको दिखाई दे रही है। अब देखिए बैंक यहाँ पे दिखाना चाहूँगा, पीएनबी बिल्कुल छोटा बैंक है, आप देखोगे तो येस बैंक, आईसीआई बैंक ने भी सपोर्ट नहीं किया, इंडसइंड बैंक ने भी ज़्यादा सपोर्ट नहीं किया। एसबीआई में गिरावट आपको देखने को मिली, एयू बैंक में आपको देखने को मिली, बैंक ऑफ बड़ौदा में देखने को मिली, एचडीएफसी बैंक में देखने को मिली, एक्सिस में आपको देखने को मिली, कोटक में देखने को मिली और फर्स्ट बैंक में आपको देखने को मिली। यानी जो हैवी वेट आपके बैंक थे उनमें गिरावट देखने को मिली थी और जो छोटे बैंक थे उनमें आपको तेज़ी देखने को मिली थी। तो आपको पता है कि छोटे बैंकों की वजह से तो मार्केट ऊपर नहीं जाएगा अगर उसको चालीस हज़ार पार करना है तो। देखिए हमारा जो पहला कॉल है वो एक लॉजिक के साथ काम करेगा, क्योंकि देखिए मार्केट ने एक सपोर्ट लिया है, इससे पहले भी इस जगह सपोर्ट लिया था और इस जगह, यानी तीन बार ये सपोर्ट ले चुका है, तीन बार बॉटम बना चुका है। अब मार्केट अगर इस जगह देखिए इसी जगह आपका कंसोलिडेट करता है, कुछ समय बिताता है और समय बिताने के बाद ये नीचे की साइड ब्रेक कर देता है, यानी इस जगह उनतालीस हज़ार पाँच सौ को अगर ये ब्रेक कर देता है तो हम इसमें पुट बाइंग करके चल सकते हैं। बिल्कुल आपने सही सुना कि हम इसमें पुट बाइंग करके चल सकते हैं अगर ये इस लेवल को ब्रेक करता है तो। बस कंडीशन हमारा एक ही है कि इसमें जो कैंडल बनेगा वो कैंडल में देखिए आपको क्या देखना है, आपका ओपनिंग ऊपर हो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन क्लोजिंग नीचे होना ही चाहिए। यानी जो आपकी क्लोजिंग होगी वो रेड क्लोजिंग होना चाहिए, ठीक है, नीचे की साइड इस लेवल के नीचे क्लोजिंग होना चाहिए, तो हम इसमें पीई बाइंग करके चल सकते हैं। अब चलिए बात करते हैं टारगेट की कि टारगेट क्या होगा। तो टारगेट देखिए सबसे पहले मैं इस जगह बताना चाहूँगा, पहला टारगेट तो उनतालीस हज़ार चार सौ का देखने को मिलेगा, दूसरे टारगेट की बात करें तो उनतालीस हज़ार तीन सौ का देखने को मिलेगा और लास्ट टारगेट की बात करें तो उनतालीस हज़ार एक सौ पचास का देखने को मिलेगा। यानी इन टारगेट के लिए हम मार्केट में काम कर सकते हैं। और आप सभी को मैं दिल से धन्यवाद बोलना चाहूँगा, क्योंकि जो मैं आपको लाइक का टारगेट बताता हूँ वो आप सभी लोग पूरा करते हो। और आज का लाइक का टारगेट मैं इस जगह आपको बताना चाहूँगा, एक हज़ार देखिए पाँच सौ लाइकों का हम टारगेट रखते हैं इस जगह, तो मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोग इसको भी पूरा करोगे। और आपके मन में जो भी सवाल आता है वो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। देखिए अब मैंने आप सभी के सामने एक जगह ऑप्शन चेन ओपन किया। ऑप्शन चेन के डेटा पे अगर आप देखोगे तो ऑपरेटर देखिए काफ़ी कमाल का है, क्योंकि अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए दो चीज़ें मैं आपको बताना चाहूँगा। सबसे पहले कॉल का डेटा, कॉल के डेटे में क्या दिखाई दे रहा है कि किसी ने भी पैसा इस जगह नहीं बनाया है, और बनाया है तो इंटरडे के अंदर बनाया है, बाकी जिन लोगों ने होल्ड किया है उनको कहीं ना कहीं इस जगह लॉस होते हुए दिखाई दे रहा है। पुट की अगर डेटा की बात करें तो पुट में भी इतना बड़ा पैसा नहीं बना है, जिन लोगों ने इंटरडे में बनाया उनका पैसा बनाया, जिन लोगों ने होल्ड किया उनका पैसा नहीं है। ठीक है, अब रजिस्टेंस की बात करें तो 33 लाख के समथिंग का देखिए रजिस्टेंस आपको किस प्राइस पे मिल जाता है, चालीस हज़ार, यानी जी आपका एक बड़ा रजिस्टेंस हो गया। अगर आपको तेज़ी चाहिए तो आपको चालीस हज़ार के ऊपर जाना ही पड़ेगा, अगर नहीं जाता तो आप तेज़ी भूल जाइए। प्लस पे उनतालीस हज़ार आठ सौ, उनतालीस हज़ार आठ सौ पे भी एक बड़ा रेजिस्टेंस आपका बैठा हुआ है इस जगह बाईस लाख के समथिंग का, यानी इन लेवल को पार करना बहुत मुश्किल दिखाई दे रहा है। इसको पार करेगा जब भी तेज़ी आएगी। अगर ऊपर ओपनिंग आपको होने को मिल भी जाती है तो आपको वहाँ से सेलिंग ही देखने को मिलेगी। सपोर्ट की बात करते हैं तो सपोर्ट तो देखिए उनतालीस हज़ार पाँच सौ, कल भी मैंने आपको बोला था कि उनतालीस हज़ार पाँच सौ का सपोर्ट है। आज मार्केट कहाँ से घूम गया, उनतालीस हज़ार छः सौ से, यानी उनतालीस हज़ार पाँच सौ से लेके उनतालीस हज़ार छः सौ, ये आपका काफ़ी अच्छा सपोर्ट है। लेकिन अब के बाद जो आपको सपोर्ट लगाना चाहिए वो कहीं ना कहीं उनतालीस हज़ार पाँच सौ के समथिंग का लेना चाहिए। ठीक है जी, आपको सपोर्ट लेना चाहिए। अगर आप बहुत कम रिस्क लेना चाहते हो कि भाई ना के बराबर मेरा रिस्क होना चाहिए, तो फिर आप उनतालीस हज़ार उनतालीस हज़ार के आसपास आप सीई बाइंग करके चल सकते हो। यानी सीई बाइंग करने का सही तरीका है उनतालीस हज़ार के पास मिलता है तो सीई बाइंग करेंगे। पीई बाइंग करने का सही तरीका है कि अगर ये चालीस हज़ार के आसपास मिलेगा तो हम पीई बाइंग करेंगे। लेवल टू लेवल काम करना है, कोई भी जल्दबाजी नहीं करना है कि जिस जल्दबाजी के वजह से आपको पैसा गंवाना पड़े, क्योंकि मार्केट ऊपर की साइड आपको पीई बाइंग करने का भी मौका मिलेगा। अगर मार्केट नीचे की साइड आता है तो नीचे की साइड सीई बाइंग करने का भी मौका मिलेगा, फिर ऊपर की साइड आपको फिर से पीई बाइंग करने का मौका देगा। अगर देखिए आपको हमारे पेड ग्रुप में ज्वाइन होना है तो आप हमारे लिंक से अकाउंट ओपन कर सकते हो Angel Zerodha Upstox Alice Blue I I F L के साथ, और जिसमें निफ्टी, Bank Nifty और स्टॉक के अपडेट आप सभी को दिए जाते हैं। तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं सभी डीमेट अकाउंट के। और साथ ही साथ अगर आपको हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन करना है तो उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हो, बिल्कुल फ्री है, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। देखिए मैंने ऐसा क्यों बोला कि ऊपर की साइड रजिस्टेंस है, देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा। अभी हाल ही में आपने देखा होगा तो मार्केट इसी प्राइस के आसपास आपको काम करते हुए दिखाई दे रहा था, यानी ये एक आपकी रेंज बन चुकी थी। ठीक है, काफ़ी कोशिश करने के बाद मार्केट ने इस रेंज को ऊपर की साइड निकाला और इसने कहाँ पर टच किया, जो कि आपका चालीस हज़ार का लेवल, मैं लिख देता हूँ इस जगह चालीस हज़ार के लेवल को इसने टच किया। लेकिन वहाँ से हुआ क्या है कि इसमें सप्लाई देखने को मिली और उस सप्लाई से आपका मार्केट इसी के पास आते हुए दिखाई दिया। ठीक है, लेकिन अगर मार्केट आपका ऊपर मिलता भी है, जैसे कि अगर हम बात करें इस जगह चालीस हज़ार के समथिंग मिलता है, तो इस लेवल पे हम पीई बाइंग करके चल सकते हैं। ऊपर बिल्कुल पीई बाइंग करना चाहिए, आपको चांस लेना चाहिए।
और चांस क्यों लेना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे सप्लाई आ रहा है, ठीक है। जब तक ये चालीस हज़ार को पार नहीं करेगा जब तक आपको इस जगह नहीं निकलना है ऊपर की साइड सीई के अंदर, आपको पीई ही बाइंग करना है, ठीक है। ऊपर की साइड अगर ऊपर आपका मार्केट ओपन हो भी गया तो इस लेवल पे हम पीई बाइंग करेंगे। थोड़ा कंसोलेट होने दीजिए, फिर नीचे आने दीजिए। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, इस जगह देखिए ये कंसोलेट हुआ है, देखिए कितना कंसोलेट हुआ है और फिर उसके बाद सेलिंग, ठीक है। तो इसी तरीके से हमको काम करना है। तो अब चलिए बात करते हैं, मार्केट आपका चालीस हज़ार के ऊपर ओपन हुआ, आसपास ओपन हुआ, कंसोलेट किया और फिर नीचे की साइड, यानी आपका जो लो है उस लो के नीचे अगर निकलता है, कंडीशन आपका एक ही है कि मार्केट चालीस हज़ार के ऊपर नहीं जाना चाहिए, इसके ऊपर आपका मार्केट नहीं जाना चाहिए चालीस हज़ार के ऊपर, तो हम इसमें पीई बाइंग करके चल सकते हैं, ठीक है। फिर हमारा देखिए टारगेट क्या होगा, तो सबसे पहले अगर हम टारगेट की बात करें तो पहला टारगेट तो देखिए आपका उनतालीस हज़ार उनतालीस हज़ार नौ सौ का ही देखने को मिलेगा, क्योंकि ये आपका साइकोलॉजी टारगेट के पास हो जाता है, ठीक है। फिर आपका देखने को मिलेगा इस जगह उनतालीस हज़ार आठ सौ का, और लास्ट टारगेट आपको इस जगह जो देखने को मिलेगा वो उनतालीस हज़ार छः सौ पचास का, यानी जो तीसरा जो टारगेट है वो आपको थोड़ा बड़ा देखने को मिल सकता है और ऊपर के लेवल से आपको 350 पॉइंटों के टारगेट देखने को मिलेंगे। बहुत सिंपल लॉजिक से देखिए मैंने आपको बताया, कोई भी ज़्यादा इस जगह लॉजिक नहीं लगाना। ये आपका लेवल है, इस लेवल के आसपास मिलता है, पीई बाइंग कीजिए, अपने लो के नीचे जाता है, पीई बाइंग करना है, पहला टारगेट, दूसरा टारगेट और तीसरा टारगेट आपको देखने को मिलेगा। टोटल टारगेट आपको 300 पॉइंटों के देखने को मिल जाते हैं। देखिए मार्केट सेलिंग के साथ ओपन हो जाता है, बड़ी सेलिंग के साथ ओपन हो जाता है, तो आपको नीचे अपॉर्चुनिटी भी देखने को मिलेगा सीई के अंदर। वो कहाँ पे देखने को मिलेगा, वो इस लेवल पे देखने को मिलेगा। ये लेवल मैं आपको बता देता हूँ, नीचे की साइड ये लेवल आपका निकल के आता है, ठीक है। ऊपर की साइड आप पीई बाइंग कर रहे हो तो नीचे की साइड सीई भी बाइंग करना है, एक ही लेवल पे नहीं करना है। दोनों चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। नीचे आपको जो आपको मौका मिलेगा वो इस जगह देखिए अड़तीस हज़ार नौ सौ के आसपास, ठीक है, ये आपका लेवल होगा जिस पे हमको मौका मिलेगा। अड़तीस नौ सौ के आसपास भी देखिए हमको सीई बाइंग करने का मौका मिलेगा। बस इसमें कंडीशन देखिए समझिए, कंडीशन वाला कॉल है। मार्केट नीचे आया, ठीक है, यहाँ पे जितने भी लोगों ने इस जगह सीई बाइंग किया वो सभी लोग पैनिक में आ जाएंगे, ठीक है, पैनिक में आ जाएंगे कि भाई मेरा लॉस हो रहा है, मेरा लॉस हो रहा है, इस तरीके से कहते हैं ना कि भाई मेरा लॉस हो रहा है। मार्केट नीचे आया, थोड़ा कंसोलेट किया, कंसोलेट किया और फिर जो ऊपर की साइड निकाल दिया, यानी जो इसका हाई है उस हाई को इसने ऊपर की साइड निकाल दिया, तो हम इसमें सीई के सीई बाइंग करके चल सकते हैं। इस जगह क्या बाइंग कर सकते हैं, सीई बाइंग आराम से कर सकते हैं। कंडीशन हमारा होगा कि जो अड़तीस हज़ार नौ सौ का लेवल है उसके नीचे नहीं जाना चाहिए, यानी जो जे वाला प्राइस आपको दिखाई दे रहा है इस प्राइस के नीचे नहीं जाना चाहिए। देखिए आपको बस इतना सा ध्यान देना है कि जैसे पहले हुआ था इस जगह इन लेवल पे हुआ था, मार्केट का जो कैंडल बनेगा आपका देखिए ओपनिंग ऊपर दे लेकिन क्लोजिंग इसके नीचे नहीं देना चाहिए, इस बात को मैं बार बार कह रहा हूँ। अब फिर इसमें हमारा टारगेट क्या होगा, तो टारगेट की बात करते हैं। पहला टारगेट तो देखिए आपको जो देखने को मिलेगा वो अड़तीस हज़ार, इस जगह देखिए पहला टारगेट मैं आपको बताता हूँ। पहला टारगेट आपको उनतालीस हज़ार पचास का देखने को मिलेगा। दूसरे टारगेट की बात करें तो उनतालीस हज़ार एक सौ पचास का देखने को मिलेगा और लास्ट टारगेट की बात करें तो उनतालीस हज़ार तीन सौ का देखने को मिलेगा। यानी इन टारगेट के लिए हम मार्केट में काम कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आज का लाइक का टारगेट है एक हज़ार पाँच सौ लाइकों का। मुझे आप उम्मीद है कि आप सभी लोग इसको भी पूरा करोगे। जय हिंद, वंदे मातरम।